हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम लोग फर्स्ट, ए, फिफ्थ चैप्टर की लास्ट क्लास अटेंड कर रहे हैं, जिसमें आप लोगों को कॉन्टिन्यूटी और डिसकॉन्टिन्यूटी टॉपिक से रिलेटेड मैंने एनसीईआरटी के क्वेश्चन करवा दिए थे, लेकिन मैंने आपसे बताया था कि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में ज़्यादातर नहीं आते हैं, लेकिन इससे कुछ ऊंचे लेवल के क्वेश्चन सीबीएसई बोर्ड के एग्जाम में देखे गए हैं। तो आज मैं उसी टाइप के कुछ दो चार क्वेश्चन यहाँ पे आपको करा के दिखा रहा हूँ, और उसके बाद बच्चों आपको उन्हीं क्वेश्चन को ट्राई करना है। फिर हम अगर कोई डाउट रहता है तो डाउट सेशन में उसको हम कवर करते चले जाएंगे, ठीक है। तो मैं एम एल अग्रवाल से आप लोगों को आज कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज कराने जा रहा हूं, तो आप लोग एक एक करके सारे क्वेश्चन को देखिए। फिफ्थ चैप्टर के अंदर कॉन्टिन्यूटी, चलिए हाँ जी, अब देखिए मैं एक एक करके क्वेश्चन ले रहा हूं और फिर सॉल्व करते हैं इसे। एक मिनट बच्चों, बस थोड़ा सा टाइम देना मेरे को। हम्म, मिल गया। चलिए बच्चों देखते हैं एक एक क्वेश्चन। चलिए ये देखेंगे पहले क्वेश्चन नंबर फाइव है बच्चों, पेज नंबर थ्री थ्री फोर, ठीक है। चलिए देखिए क्या है। एक बच्चों आपको फंक्शन दिया गया है, फंक्शन दिया गया है टू की power x plus two minus sixteen और फोर की power x minus sixteen and x is not equal to two.
और फिर कहा गया है k x is equal to two. कह रहा है कि अगर ये फंक्शन पहले से ही कॉन्टिन्यूस है तो k की वैल्यू फाइंड कीजिए। अगर ये फंक्शन क्या है, पहले से ही कॉन्टिन्यूस है तो भाई क्या कीजिए, k की वैल्यू फाइंड कीजिए, इसने ये बोला है। ठीक है, करते हैं। अब ये क्वेश्चन देख के मोस्टली बच्चे क्या करेंगे भाई, छोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि भाई इसमें एक बेसिक सा रूल अप्लाई किया जा रहा है। क्योंकि इसमें क्या किया जा रहा है, एक बेसिक सा रूल अप्लाई किया जा रहा है। ठीक है, अच्छा इस टाइप के क्वेश्चन को करने का थोड़ा तरीका भी अलग होता है। ठीक है, क्योंकि अब तक हमने जो तरीके सीखे हैं हो सकता है उन तरीकों को हम यहां पर फेल समझें कि भाई अब ये तरीका आ गया, मैं मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए। तो देखो करेंगे क्या, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। ये जो आपको कंडीशन दिखाई दे रही है ये लेस देन के लिए और ग्रेटर देन के लिए दोनों के लिए सेम कंडीशन दी गई है, क्योंकि भाई नॉट इक्वल टू का मतलब क्या है, ग्रेटर देन हो चाहे लेस देन हो, दोनों के लिए कंडीशन क्या है, सेम। अच्छा, अब सबसे बड़ी बात यहां पर यह है बच्चों कि अगर आपको एक बात मैं बता देता हूं, ये अगर आपको ये बात पहले से ही पता है कि ये कॉन्टिन्यूस है तो आपको L H L R H L निकालने की जरूरत असल में नहीं पड़ती है। मैं आपको रियल बात बताऊं, ठीक है, क्यों नहीं पड़ती है, आप खुद सोचो, आप एक बात खुद सोचो, हमने क्या सीखा है कि अगर कोई <clears throat> सॉरी <clears throat> अगर कोई फंक्शन पहले से ही कॉन्टिन्यूस है तो वो ऑलवेज क्या होते हैं आपस में, L H L, R H L और इक्वल में हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं, हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं। यहां तक हमने सीखा हुआ है। अच्छा, जब ये तीनों आपस में बराबर है तो मैं एल एच एल और आर एच एल के लफड़े में पड़ना ही नहीं, हम तो डायरेक्ट क्या करेंगे भाई, लेस देन इक्वल टू वाले, ये लेस देन और ग्रेटर देन वाले कंटेंट को एक ही कंटेंट मान के सॉल्व कर देंगे। क्यों सॉल्व कर देंगे? क्योंकि हमें पता है कि ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस है और कॉन्टिन्यूस के केस में L H L R H L सब बराबर होते हैं, तो बस सॉल्व कर दो। Now now when x is not equal to two, बस नॉट इक्वल टू टू का मतलब क्या हुआ कि ग्रेटर देन और लेस देन दोनों के लिए हम सॉल्व कर रहे हैं। लिमिट को एक्सटेंड कहां तक रखो, दो ही तक रखो। क्यों? क्योंकि लेस देन और ग्रेटर देन दोनों के लिए हो रहा है, तो इसका मतलब कहां से वैल्यू उठना शुरू होएगी, दो से, या तो दो से ऊपर जाएगी या तो दो से नीचे जाएगी। तो two x plus two minus सोलह, चार एक्स माइनस सोलह, यही बनेगा ना फंक्शन, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान से देखना, इधर देख लो पहले, समझ लेना अच्छे से, ठीक है बच्चों। अब अगर ये टू की पावर x प्लस टू है तो क्या मैं इसे टू की पावर x डॉट टू की पावर टू लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि बेस सेम होती है तो पावर ऐड हो जाती है। अच्छा, इस सोलह को मैं चार का स्क्वायर लिख सकता हूं? जल्दी बता दो। बिल्कुल लिख सकता हूं भाई, ठीक। अच्छा, अब ये क्या बन गया, ये फोर एक्स बन गया, ये क्या बन गया, फोर एक्स। क्या मैं इस फोर की पावर एक्स को टू के पावर टू एक्स ऐसे लिख सकता हूं, लिख सकता हूं कि नहीं? क्योंकि भाई फोर को क्या करते हैं, दो का स्क्वायर, फोर का मतलब क्या होता है, टू का स्क्वायर और उसकी पावर एक्स। हाँ जी, माइनस माइनस और ये सोलह है, इसे क्या लिखेंगे, फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर। अब एक बात ध्यान रखना बच्चों, मेरी बात ध्यान रखना, एक सुनना, एक बेसिक सी बात सिखा रहा हूं, नाइन्थ क्लास की एक बात सिखा रहा हूं मैं आपको। ये देखो, टू की पावर, टू की पावर टू एक्स, टू की पावर एक्स टू, टू की पावर एक्स टू और टू की पावर टू एक्स। ये एक काम करो, डिजिट में लो थ्री, सबको डिजिट में लो, डिजिट में ज्यादा अच्छा समझोगे आप। हाँ जी, कौन से ऐसे दो हैं जो सेम है और बाकी डिफरेंट है? तो याद रखना बच्चों, ये और ये सेम है। रीजन, क्योंकि जब भी किसी की पावर के बाहर, यानी कि किसी की पावर के ब्रैकेट के बाहर एक और पावर हो, वो दोनों आपस में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो अगर इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो ये दो की पावर सिक्स बन जाएगा। सेम केस इसके साथ भी है, मल्टीप्लाई करूंगा तो दो की पावर सिक्स बन जाएगा, ठीक है। लेकिन बच्चों इस केस के बारे में बताता हूं मैं आपको। इस केस में क्या होता है, इस केस में याद रखना कि ये ना इसकी स्क्वायर है, थ्री की स्क्वायर है, ये किसकी स्क्वायर है, थ्री की, तो ये बन जाएगा टू और थ्री का स्क्वायर नाइन। लेकिन ये ये दो का क्यूब है, ये क्या है, दो का क्यूब है, तो क्या बन जाएगा दो, दो का क्यूब क्या बन जाएगा आठ। तो क्या ये किसी भी केस में ये बराबर हुए? नहीं। लेकिन अगर किसी के पावर लग के ब्रैकेट है और उसके ऊपर स्क्वायर है तो वो दोनों आपस में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई, तो वो क्या रहेंगे, सेम। यानी मैं दो की पावर, ये दो का होल पावर तीन लिख दूं या तीन का होल पावर दो लिख दूं, दोनों क्या है, सेम। तो अब बताओ मुझे एक सिंपल सी बात, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताओ आप, limit x tend to two, दो की पावर एक्स, इसको मैं फोर तो लिख ही सकता हूं, लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, जल्दी बोलो। अच्छा तो अब ये देखो, इधर ध्यान से देखना, ये टू की पावर टू एक्स है, तो क्या मैं इसे टू की पावर एक्स टू नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर स्क्वायर है, ठीक है। और ये हो गया फोर का स्क्वायर, ठीक। अब देखो क्या है, limit x tend to two, ऊपर से कॉमन क्या ले लोगे, फोर कॉमन ले लोगे, अंदर क्या बचेगा, टू की पावर एक्स, चार के स्क्वायर में से चार कॉमन ले लिया, बचा चार अपॉन। क्या ये आपको a square minus b square जैसा दिखाई दे रहा है? दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? A square minus b square, तो क्या मैं इसे a minus b a plus b लिख सकता हूं कि नहीं? क्या ये कटता हुआ नजर आ रहा है? आ रहा है कि नहीं आ रहा है? कट गया। क्या बचा, limit x tend to two, four, two x plus four, power put कर दो, पावर पुट कर दो तो क्या हो जाएगा, फोर टू की पावर टू प्लस फोर, हाँ भाई दो का स्क्वायर चार प्लस चार, चार प्लस आठ कैंसिल आउट एक बटा दो, यानी एल एच एल और आर एच एल के लिए वैल्यू कितनी आई हुई है, वन बाय टू। और क्या करेंगे, when x is equal to two, तो limit x tend to two f of x, और उसकी वैल्यू क्या दी हुई है आपको, k। क्या दी गई है, k। अब आपको ये बात तो अच्छे से पता है कि ये पहले से फंक्शन क्या था, continuous. It is given that, it is given that this function, this function is continuous. ये बात तो हमें पहले से ही पता था, और जब पहले से ही पता है हमें कि ये कंटिन्यूअस है तो एल एच एल वाला, एल एच एल वाला केस आर एच एल वाला केस बराबर होगा किसके, प्लस माइनस दोनों लगा देता हूं, है ना, और ये वाला केस इक्वल टू वाला केस दोनों सेम होंगे। तो इसकी वैल्यू क्या आई थी L H L R H L की, एक बटा दो, और इसकी वैल्यू क्या है, के, तो के का आंसर कितना आ गया, एक बटा दो, है ना सिंपल। बस ये सिंपल कब आपको अच्छा लगेगा, जब आप इसे सॉल्व करना जान जाओगे। अगर आप सॉल्व करना जान गए तो आपके लिए बच्चों खेल है, ठीक है। चलिए नोट कीजिए इसे, मैं फटाफट एक क्वेश्चन और बताता हूं फिर आपको। जैसे ये क्वेश्चन देखो, ये सीबीएसई में आया हुआ है एक बार। चलो अब देखेंगे बच्चों जरा ये क्वेश्चन देखो, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन अच्छा है।
ये छोटी मोटी बातें बताता रहता हूँ ना ये साइड में, ये ध्यान रखना। मानता हूँ आप लोग ट्वेल्थ में हो, लेकिन बेसिक चीज भी सीखना जरूरी है, क्योंकि यही सारी चीजें ना वहां पे काम आएंगी एग्जाम में। चलिए अब देखेंगे जरा। हाँ जी, अब ये देखो, इसमें भी के की ही वैल्यू निकालनी है और पहले से ही कॉन्टिन्यूस दे रखा है, लेकिन अब की बार क्वेश्चन की रेंज काफी हद तक बदल दी है। क्या बदली है? Root three sine x plus cos x upon x plus में पाई बाय सिक्स, और x is not equal to pi by six. Pi by six है माइनस पाई बाय सिक्स है भाई, माइनस पाई बाय सिक्स है भाई, माइनस पाई बाय सिक्स, और के बराबर x is equal to minus pi by six. अब इस वाले केस में तो आप जानते हो भाई क्या करना पड़ेगा आपको, ठीक है, वही L H L R H L, ठीक है, L H L when x is भाई क्या भाई less than minus pi by six, ठीक है, क्यों? क्योंकि माइनस में एंगल है तो जीरो बना के करना ज्यादा आसान रहेगा, ठीक है। चलिए, तो limit x tend to minus pi by six f of x, limit x tend to minus pi by six root three sine x plus cos x और x plus में पाई बाय सिक्स, ठीक है। Now let करेंगे क्या, x बराबर, x बराबर क्या करेंगे भाई, जल्दी बताओ क्या लेट करते हैं, minus pi by six minus h, यही लेट करेंगे ना, और पुट करेंगे, क्या पुट करेंगे, x tend to minus pi by six, यहां पे रखेंगे माइनस पाई बाय सिक्स से माइनस पाई बाय सिक्स कटेगा, h आएगा जीरो, h क्या आएगा जीरो, यहां पे रखो अब लिमिट, अब कहां लेके जाएंगे h zero पे, रूट थ्री साइन एक्स, हाँ जी x की वैल्यू यहां से निकालेंगे, x की वैल्यू यहां से निकालेंगे, क्या बनेगा माइनस का pi by six plus h, sorry minus h, ठीक है। अच्छा अब क्या है प्लस कॉस, इसका भी निकालेंगे minus pi by six minus h upon, इसका भी निकालेंगे तो ये क्या बनेगा, ये ये बनेगा एक्स की जगह पे माइनस का pi by six minus h, ठीक है, और ये बनेगा प्लस का पाई बाय सिक्स, ठीक है। माइनस पाई बाय सिक्स से प्लस का pi by six cancel out हो गया, बच गया माइनस एच। अच्छा अब जरा ध्यान से देखना अब क्या करने वाले हैं हम लोग, ठीक है। यहां से लो minus common, limit h x tend to zero root three sine minus common, अंदर क्या बचेगा पाई बाय सिक्स प्लस में एच, यही बचेगा कि नहीं, प्लस इसमें भी ऐसे ही माइनस कॉमन ले लो, क्या बचेगा, क्या बचेगा, माइनस कॉमन लिया pi by six plus h, upon में क्या बचा, एच बचा, अपॉन में सॉरी माइनस का एच बचा।
हाँ जी, अब क्या करने वाले हम जल्दी बता दो बच्चों। देखो ध्यान दे देखना, limit h x tend to zero. हाँ जी, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। साइन माइनस थीटा क्या होता है? माइनस का sine theta, sine minus theta, ये पूरा तो थीटा की तरह काम कर रहा है ना, तो साइन माइनस थीटा क्या होता है? माइनस का साइन थीटा, तो माइनस बाहर करो, root three sine pi by six plus h, हाँ कि ना। अब ये है प्लस, अब आपको अच्छे से पता है कॉस माइनस थीटा क्या होता है, जल्दी बताओ, कॉस माइनस थीटा क्या होता है भाई? कॉस थीटा, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है, अपॉन माइनस का एच। भैया माइनस कॉमन ले लो, क्या कॉमन ले लो? माइनस कॉमन ले लो। माइनस कॉमन लेते ही क्या बन जाएगा देखना, माइनस कॉमन लेते ही यानी limit h x tend to zero, minus common लिया, root three sine pi by six plus h, ये माइनस का हो जाएगा क्योंकि जबरदस्ती कॉमन ले रहे हैं, cos pi by six plus h upon minus का एच, माइनस से माइनस कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल। अब क्या करेंगे भाई, अब करेंगे हम यहाँ पर, अब यहाँ हम फॉर्मूले का जुगाड़ लगाएंगे। किसका जुगाड़ लगाएंगे? फॉर्मूले का जुगाड़। चलो जी लगाते हैं। Limit h x tend to zero, root three sine pi by six plus h minus cos pi by six plus h. अच्छा एक बात बताओ, ये अपने आप में मल्टीप्लाई में वन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। अब ध्यान से देखना, अगर इसके नीचे किसी तरीके से टू आ जाए, अगर इसके नीचे किसी तरीके से क्या आ जाए, टू आ जाए, तो मेरे, मुझे देख, मुझे यहाँ पे एक चीज बनती हुई दिखाई देगी। क्या? एक फॉर्मूला बनता हुआ दिखाई देगा, sine A cos B cos A sine B, हाँ कि ना? तो बस मुझे यही लग, यहाँ पे टू लगाना है, तो टू हम जबरदस्ती तो लगा नहीं सकते, अब आपको पता ही है जबरदस्ती के सौदा मैथ में नहीं चलता है। तो अगर मुझे नीचे टू चाहिए, अगर मुझे नीचे टू चाहिए तो मुझे ऊपर भी टू लेना पड़ेगा, मतलब टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड। तो चलो ठीक है, इस वाले टू को तो बाहर निकाल दो, क्यों? क्योंकि इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन नीचे वाले टू की तो जरूरत है ना, लगाओ इसके नीचे लगाओ, क्या बनेगा? रूट थ्री अपॉन में two sine pi by six plus h minus cos pi by six plus h into में वन बाय टू, ठीक है। और इस वाले टू को हमने क्या कर दिया, बाहर, अपॉन में h, two limit h x tend to zero. भाई देखो अब ध्यान से देखना, साइन ए इसको मान लो क्योंकि हमें पता नहीं है कौन है ये, ठीक है, रूट थ्री बाय टू, क्योंकि formula sine A minus B का फॉर्मूला होता है sine A cos B minus cos A sine B, यही फॉर्मूला होता है ना, फॉर्मूला यही होता है। तो अगर मैं इसे साइन ए ले रहा हूं तो रूट थ्री बाय टू किसमें जाएगा, कॉस में, और root three by two cos में कितने पे होता है, तो कॉस में थर्टी पर होता है, तो it means cos pi by six, cos pi by six. अब माइनस, अब क्या आएगा, कॉस ए, तो कॉस ए है हमारे पास, ठीक है, कॉस ए है हमारे पास। अब क्या चाहिए, साइन बी, यानी साइन बी मतलब वन बाय टू, तो वन बाय टू साइन में कहां पर होता है, थर्टी पे, तो ये भी आएगा sine pi by six upon में एच। फॉर्मूला समझ में आ गया। अच्छा, two limit h x tend to zero sine A cos B minus cos A sine B, किसका फॉर्मूला होता है, साइन ए प्लस बी का, pi by six, sorry sine A minus B का, pi by six plus h minus pi by six, क्योंकि ये ए है ये माइनस बी है, अपॉन में एच। पाई बाय सिक्स से पाई बाय सिक्स कट गया, बचा क्या, two limit h x tend to zero sine h upon h. और आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि भाई टू इंटू में limit h x tend to zero sine h upon में एच क्या होता है, वन, तो कितना आ गया टू, कितना आ गया टू। तो जो आपने एल एच एल के लिए सॉल्व किया है same as R H L के लिए होगा। अब यहां पे लिखेंगे similarly, similarly R H L when x is greater than minus pi by six, ठीक है, यही सेम फंक्शन लिख के बराबर में क्या लिख दोगे, टू, बराबर में क्या लिख दोगे, टू, क्योंकि हम अच्छे से जानते हैं, क्या जानते हैं कि भाई एल एच एल और आर एच एल कॉन्टिन्यूस के केस में क्या होते हैं, सेम होते हैं। चलो ये नोट करो, फिर आगे करवाता हूं इसी के। थोड़ा सा इलेवेंथ का तो याद रखना पड़ेगा भाइयों, इसमें इलेवेंथ का है पूरी तरीके से। नोट करो भाई, उसके बाद फिर हम आगे देखते हैं क्या करना है।
ठीक है बच्चों, अब आगे देखो। अच्छा अब हमने क्या किया, अब यहाँ पे हम करेंगे, हाँ जी, सिमिलरली आर एच एल, तो यहाँ पे लिख देंगे क्या भाई कि limit x tend to two plus f of x, इसकी वैल्यू कितनी आएगी, इसकी वैल्यू टू आएगी, इसकी वैल्यू कितनी आएगी टू, सिमिलरली है। नाउ अब क्या भाई when x is equal to minus pi by six, और इस पे वैल्यू कितनी थी, इस पे वैल्यू कितनी है जल्दी बताओ, इस पे वैल्यू है आपकी k, इस पे वैल्यू कितनी है k। नाउ अब आपको पता है कॉन्टिन्यूअस के केस में भाई ये बराबर होता है ये बराबर होता है ये, सही बात है। तो इसकी वैल्यू कितनी हुई टू, इसकी वैल्यू टू, इसकी वैल्यू k, तो k की वैल्यू कितनी आ गई टू, k की वैल्यू कितनी आ गई टू। कर लो खत्म, सिंपल। एक क्वेश्चन और कराता हूं अब। तो बच्चों क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, तगड़े तगड़े क्वेश्चन हैं, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे। चलो ये कराते हैं, ये आया है, हाँ ये आया हुआ है कई बार, बहुत लेंदी है लेकिन भाई करवाना तो पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में आया हुआ है।
चलो अच्छा शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन देखो आप, ये आपने नोट कर लिया होगा। और ये क्वेश्चन देखो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है और थोड़ा सा पहले से अलग है, ठीक है। वैसे तो क्वेश्चन बहुत हैं, लेकिन मैं आपको वो सारे क्वेश्चन करवा रहा हूं जो सीबीएसई में आए हुए हैं, ठीक है। चलिए देखेंगे जरा। F of x one minus cos four x upon x square x less than zero, a x is equal to zero, root x upon under root sixteen plus under root x minus four. बच्चों रूट एक्स रूट के अंदर ही है, ध्यान रखना, and x is greater than zero. चलिए हमें इसे सॉल्व करना। क्वेश्चन देखो कितना मतलब प्यारा क्वेश्चन है, अगर गौर से देखोगे क्वेश्चन इतना अच्छा है बच्चों कि इसमें देखो अब की बार एक एक पार्ट अलग किया गया है, लेस देन का भी अलग है, ग्रेटर देन का भी अलग है, इक्वल टू का भी अलग है। It means हमारे लिए काम की मुसीबत बढ़ा दी गई। अब तक हम जितने भी क्वेश्चन कर रहे थे बच्चों, उसमें आप क्या देख रहे थे, लेस देन और इक्वल टू के लिए, सॉरी लेस देन और ग्रेटर देन के लिए एक जैसा केस था और पहले से ही कॉन्टिन्यूस बताया गया था, ठीक है। और अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें ना हमसे कुछ भी नहीं बताया गया है, हमें कुछ नहीं बताया गया कि भाई ये लेस देन है, इक्वल टू है, क्या है, कुछ नहीं बताया गया। बस बोल क्या दिया इसने, इसने बोल दिया इफ द फंक्शन एफ, हाँ नहीं बोला हुआ है भाई, सॉरी कॉन्टिन्यूस बोला हुआ है, कह रहा है ये कॉन्टिन्यूस है कितने पे, जीरो पे, तो ए की वैल्यू फाइंड करो, ठीक है। क्या बोला हुआ है, ए की वैल्यू फाइंड करो। लेकिन समस्या यह है कि अब की बार लेस देन का भी कंडीशन अलग है, ग्रेटर देन का अलग है और इक्वल टू का भी अलग है, तीनों का कंडीशन अलग है। तो ठीक है जी, एक एक करके सॉल्व करते हैं, कोई दिक्कत नहीं हमें। पहले तो वही भाई क्या L H L when x is less than zero, ठीक है। अब देखिए limit x tend to zero minus f of x is equal to limit x tend to zero minus, हाँ जी क्या रहेगा, one minus cos four x upon x square. अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, आपने कॉस टू थीटा का फॉर्मूला पढ़ा है one minus sorry two cos square theta minus one, यही पढ़ा है कि नहीं पढ़ा, जल्दी बता दो, ठीक है। एक और पढ़ा है आपने क्या, कॉस टू थीटा का एक फॉर्मूला और पढ़ा है अपने, one minus two sine square theta, ये भी पढ़ा है। अब अगर मैं इस फॉर्मूले को आपको डिराइव करके दिखाऊं तो माइनस वाली चीज इधर आके क्या हो जाएगी, प्लस की, ये प्लस वाली चीज इधर आके क्या हो जाएगी, माइनस की, ठीक है। अब अगर आप इसका रूप रंग देखें तो ऊपर वाले जैसा ही मैच कर रहा है, देखेंगे, कहोगे नहीं सर नहीं कर रहा मैच, गलत बोला आपने, यहाँ पे टू है यहाँ पे फोर है, कोई बात नहीं जी। हाफ एंगल फॉर्मूला का नाम तो हमने सुना है, अगर यहाँ पे टू है तो यहाँ पे वन थीटा है, तो अगर मान लीजिए यहाँ पे फोर थीटा होता तो यहाँ पे कितना थीटा होता, टू थीटा होता, सिंपल। तो बस मैं यही लॉजिक अब यहाँ पे लगाऊंगा थोड़ी देर में, और पहले पहले पुट करने वाला जो हिसाब किताब है वो देख लेते हैं, उसके बाद करते हैं, ठीक है। चलिए कर ही डालते हैं ना, खत्म करते हैं, खत्म ही करते हैं। Limit x tend to zero, ये क्या बन जाएगा, two sine square two theta upon में एक्स स्क्वायर, ठीक है। Now let करेंगे x बराबर क्या, zero minus h, x tend to zero minus h x tend to zero. चलिए लिमिट पुट करेंगे। Now limit h x tend to zero, two sine square two theta की जगह पे minus h upon x square, यानी कि माइनस एच का स्क्वायर, माइनस एच का स्क्वायर, ठीक है। क्या यहां पुट करना ठीक रहेगा, क्योंकि यहां पुट अगर कर देते हैं तो ये माइनस का एच बन जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, कर देते हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें तो सॉल्व करने से मतलब है बस। चलिए ठीक है, अब क्या करेंगे, चलो अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में करेंगे हम limit h x tend to zero, प्यारे बच्चों टू, अच्छा साइन के ऊपर क्या है, स्क्वायर, तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूं इसको साइन स्क्वायर, हाँ जी, माइनस का एच इससे मल्टीप्लाई होके माइनस का टू एच हो गया है, और स्क्वायर अगर मैं बाहर कॉमन निकाल लूं तो कोई दिक्कत तो नहीं है, और ये माइनस का एच स्क्वायर क्या होता है, एच स्क्वायर होता है, ठीक है जी। अच्छा अब आपको अच्छे से पता है कि limit h x tend to zero two, हाँ जी, साइन माइनस थीटा, माइनस का साइन थीटा होता है कि नहीं, जल्दी बता दो बच्चों, होता है। अच्छा अब मैं क्या करूंगा, अब बच्चों मैं उस स्क्वायर को खोलूंगा और माइनस का स्क्वायर वापस किस में हो जाता है, प्लस में हो जाता है, किस में हो जाता है, प्लस में हो जाता है। लेकिन बच्चों एक समस्या है, क्या, अगर मुझे यहां पे कंडीशन बनानी है वन वाली, तो हमने क्या कंडीशन सीखी है, limit x tend to zero sine x upon x बराबर वन।
यानी साइन के साथ में जो भी होगा वो यहाँ भी होना चाहिए। तो मतलब एक बार बताओ, अगर एक खुद सोचो, अगर मैं इसके स्क्वायर को, इसके स्क्वायर को ऐसे लिख दूँ तो कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा? बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। अब बोलोगे कि भैया आपने स्क्वायर जब किया तो इस टू का फोर क्यों नहीं किया? तो मेरे भाई ये यहाँ पे एंगल का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है? एंगल का। और जब साइन स्क्वायर करते हैं तो एंगल से कोई लेना देना नहीं होता, ठीक है। तो चलो अभी तो फिलहाल के लिए आप स्क्वायर, स्क्वायर को यहीं रहने दो, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पे limit h x h x tend to zero और ये साइन टू एच का होल स्क्वायर अगर मैं लिख लूंगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि टू एच यहाँ पे किसका काम कर रहा है? एंगल का, और एंगल से हमें स्क्वायर का कोई लेना देना नहीं होता। अच्छा, अब मुझे इस चीज को ऐसा बनाना है, मतलब साइन एक्स अपॉन में एक्स, मतलब साइन टू एच है तो नीचे भी क्या चाहिए? Two H. अच्छा अब देखो, अब अगर मैं इसे टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, टू से डिवाइड कर दूंगा तो टू एच थोड़ी बनेगा, ये तो टू एच स्क्वायर बन गया, ये तो गड़बड़ हो गई। तो मैं काम करता हूं, मैं टू से ना मल्टीप्लाई करके फोर से मल्टीप्लाई और फोर से डिवाइड करता हूं, ठीक है। तो ये बन जाएगा फोर टू जा एट, एट को करो बाहर, limit h x tend to zero sine क्या बन गया, हाँ साइन टू एच का होल स्क्वायर अपॉन, देखो फोर जब एच से मल्टीप्लाई करेगा तो बन जाएगा फोर एच स्क्वायर। अब जरा ध्यान से देखना, अब जरा ध्यान से देखना, साइन टू एच का होल स्क्वायर, अब क्या मैं इसको टू एच का होल स्क्वायर नहीं लिख सकता हूं? बोलो लिख सकता हूं ना, क्योंकि फोर क्या है, टू का स्क्वायर, एच क्या है, एच का स्क्वायर, ठीक है, बस बात खत्म। अब देख लो, अब बताओ क्या मैं इस पूरे फिगर को ऐसे लिख सकता हूं, साइन टू एच अपॉन में टू एच का होल स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकता हूं, बस बात खत्म। आपको पता है ये पूरी कंडीशन जो होती है किसके बराबर होती है, वन के, और वन का स्क्वायर क्या होता है, वन ही होता है, तो आठ इंटू एक बराबर आठ। तो बच्चों एल एच एल की वैल्यू कितनी आ गई, आठ। जल्दी उतारो, फिर ये, ये सॉल्व करवाता हूं। इसकी वैल्यू आठ आ गई, ध्यान रखना, ठीक है, इसकी वैल्यू आठ आ गई। जल्दी नोट करो, फिर मैं आपको आर एच एल सॉल्व करवाता हूं, ठीक है। अब इतने तो देखो आपको भी पता चल चुका है कि अगर एल एच एल की वैल्यू आठ आई है तो आर एच एल की वैल्यू भी कितनी आएगी, आठ ही आएगी। क्यों? क्योंकि फंक्शन क्या है, कॉन्टिन्यूस। फंक्शन क्या है, कॉन्टिन्यूस। और आपको मैंने क्या सिखाया है कि कॉन्टिन्यूस फंक्शन में तीनों कंडीशन बराबर होती हैं। तो अगर ये आठ है तो अब इसको, अगर इसका आपका आठ के अलावा कुछ भी आ रहा है तो इसका मतलब आप गलत कर रहे हो, ठीक है। तो अभी करवाते हैं आपको आर एच एल।
नोट करो बच्चों, जल्दी जल्दी नोट करो। चलिए मिटाऊं, देखेंगे, चलो देखते हैं। Now R H L when x is greater than zero, when x is greater than zero, तो limit x tend to zero plus f of x, limit x tend to zero plus under root x under root सोलह plus under root x minus चार। ठीक है जी। अब क्या करने वाले हैं हम, अब करने वाले हैं बच्चों लेट x बराबर zero plus h, x tend to zero plus h x tend to zero. सही बात है, ये तो मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, ये तो आप पढ़ते आ रहे हो शुरू से ही। Now limit आप कहां से शुरू करेंगे, h से, h under root h सोलह plus under root h under root h minus चार। अब समस्या ये आती है कि इसको सॉल्व कैसे किया जाए। तो बच्चों अब देखो सॉल्व कैसे करें। नाइन्थ क्लास के अंदर आप लोगों ने एक कंडीशन पढ़ी है बच्चों। क्या कंडीशन पढ़ी है? रैशनलाइजेशन। क्या रैशनलाइजेशन? कि जब नीचे फ्रैक्शन में रूट का नंबर आ जाए तो हमें रूट हटाना है किसी भी हाल में। तो आपको पता ही है रूट कैसे हटता है भाई, जो भी डिजिट है उससे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, बस अगर माइनस का साइन है तो प्लस लगा देंगे, प्लस का साइन है तो माइनस लगा देंगे। इसके बीच में मत लगा देना, कहीं इसके बीच में लगा दो, दो यूनिट के बीच में लगता है। ठीक है, कुछ बच्चे ने पिछले साल ऐसा कर दिया था, मैंने कहा था ट्राई करके लाना, उन्होंने ट्राई किया, सब सबके साइन चेंज कर मारे। ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है। चलिए limit h x tend to zero, multiply करेंगे रूट एच ब्रैकेट में रूट एच प्लस रूट सोलह प्लस रूट एच प्लस चार अपॉन में। अच्छा ध्यान से देखना, इधर देखो, ये आपको a माइनस बी जैसा लग रहा है, ये आपको a प्लस बी जैसा लग रहा है, लग रहा है कि नहीं? ठीक है, तो बस क्या करना है भाई, क्या करना है, अब आप इसको क्या करो, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो अंडर रूट सोलह प्लस अंडर रूट एच का होल स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर, कुछ ऐसे ही बनेगा। ठीक है, अच्छा अब करते हैं solve. Limit h x tend to zero under root h अंडर रूट सोलह प्लस रूट एच प्लस चार अपॉन, हाँ जी स्क्वायर से रूट कट गया, बचा क्या, सोलह प्लस रूट एच, ठीक है, और ये चार का स्क्वायर तो क्या बचेगा, माइनस का सोलह। भैया सोलह से सोलह कट गया, limit h x tend to zero under root h under root सोलह प्लस रूट एच प्लस चार upon root h, root h से रूट एच कट गया, लिमिट पुट कर दो, अंडर रूट सोलह प्लस रूट जीरो प्लस चार, तो अंडर रूट भाई सोलह, जीरो का तो जीरो ही होता है, तो अंडर रूट सोलह प्लस चार, हाँ भाई अंडर रूट सोलह क्या होता है, चार प्लस चार, तो देखो कितना आ गया, आठ आ गया। इसका मतलब हमारी कंडीशन बिल्कुल सही निकली। अब क्या करेंगे, now when x is equal to zero, तो limit x tend to zero function कितना है, a के बराबर है। किसके बराबर है, a। अब आपको पता ही है L H L, R H L और इक्वल टू तीनों ही बराबर आए हैं, किसके, a is equal to eight के, तो a की वैल्यू कितनी आ गई, एट। करो, है ना सिंपल। बस ये है, शुरू में थोड़ा सा दिमाग लगेगा सॉल्व करने में, बाकी सब तो फिर सिंपल सिंपल है। एक लास्ट और देख लो, ठीक है, फिर कहानी यहीं खत्म करते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। वैसे तो और भी हैं दो चार, लेकिन ये कराना ज़्यादा जरूरी है अभी, ठीक है, और ट्राई करते रहना अब। लो भाई, अब सबसे डिफरेंट एक क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ, इसे नोट कर लो। फिर एक ये आखिरी क्वेश्चन, उसके बाद ये चैप्टर खत्म, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम शुरू करेंगे छठा चैप्टर।
ठीक है, तो ये तो हो गया होगा। चलो, पहले सोचा था मैंने कि मैं आपको दे दूँ, लेकिन फिर भाई मुझे लगा कि नहीं, कुछ ऐसे कंडीशंस हैं इसमें जिसमें हो सकता है आप फंस जाओ। ठीक है, क्वेश्चन देखो बच्चों, फिर से कह रहा है कॉन्टिन्यूअस है फंक्शन, फंक्शन फिर से कॉन्टिन्यूअस है और दिया हुआ one minus sine cube x upon three cos square x, three cos square x और x is less than pi by two, x is less than pi by two. फिर है p x is equal to pi by two, फिर है, फिर है q, q one minus sine x upon pi minus two x का whole square, pi minus two x का whole square, x is greater than pi by two. ठीक है, चलिए now limit x tend to zero minus f of x, sorry यहाँ पे when x is less than pi by two, limit x tend to pi by two minus f of x, limit x tend to pi by two minus, हाँ जी लेस देन के लिए value one minus sine cube x upon three cos square x, यही है। अच्छा अब आपको पता ही है, लेट करेंगे x बराबर pi by two minus h, x tend to pi by two minus और h x tend to क्या आ जाएगा जीरो। ये हमें कुछ ये नई बात तो है नहीं। Now limit h x tend to zero one minus sine, हाँ जी pi by two minus h और क्यूब दिया हुआ है तो क्यूब तो पूरे का क्यूब ले लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अपॉन थ्री कॉस, हाँ जी क्या होगा pi by two minus h और ये क्या बन जाएगा होल स्क्वायर बन जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो limit h x tend to zero sine ninety minus theta cos theta तो cos cube h, three cos ninety minus theta sine theta तो इसका मतलब साइन स्क्वायर एच, कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा इसके ऊपर क्यूब है तो मैं इसके ऊपर भी तो क्यूब मान सकता हूँ बच्चों, अगर इसके ऊपर क्यूब है तो मैं वन के ऊपर भी तो क्यूब मान सकता हूँ, कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा। अब और आप अच्छे से जानते हैं कि बच्चों a cube minus b cube का फॉर्मूला क्या होता है, तो होता है a minus b, a square plus b square plus a b, यही होता है। चलिए नाउ तो लगाएँगे जरा formula, limit h x tend to zero, हाँ जी, one minus cos h one square plus cos square h plus one into cos h upon, हाँ जी, ये बन जाएगा आपका three sine square h, sine square h. अच्छा, साइन स्क्वायर एच को मैं one minus cos square h लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? जल्दी बताओ। बिल्कुल लिख सकता हूं भाई। मैं भाई साइन स्क्वायर एच को वन माइनस में कॉस स्क्वायर एच लिख सकता हूं। चलिए अगला, limit h x tend to zero, one minus cos h, one plus में cos square h plus cos h upon three. अच्छा, इसके ऊपर स्क्वायर है वन, तो इसके ऊपर भी तो स्क्वायर लिख सकता हूं वन के ऊपर। तो क्या ये आपको a square minus b square जैसा लग रहा है? बात खत्म। One minus cos h, one plus cos h, minus वाली पार्टी से माइनस वाली पार्टी कटती हुई दिखाई दी। पुट करेंगे लिमिट, तो क्या बन जाएगा? Zero plus cos zero zero, cos zero zero, तो जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है, वन तो है ही, प्लस कॉस एच यानी cos zero zero, three, one plus cos zero zero, तो कितना आ गया ये? ये आ गया वन अपॉन में थ्री। ये कितना आ गया? वन अपॉन में थ्री। ठीक है भाई, कुछ समस्या हो गई इसमें, वन अपॉन में थ्री नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर वन अपॉन में थ्री आ गया तो फिर वैल्यू यहाँ कटेगी नहीं, वैल्यू यहाँ कटेगी नहीं बच्चों, कॉस में नहीं, इसको साइन में ही चलाना पड़ेगा, इसको साइन में ही चलाओ। हम्म, साइन में ही चलेगा बच्चों, ये साइन में ही चलेगा, ये कटेगा नहीं, क्योंकि आगे कटेगा तो यहाँ दिक्कत होएगी, फिर मत करना इसको भी यहाँ पर, ठीक है, सॉरी, ये साइन में ही चलेगा, क्योंकि साइन में नहीं चलेगा ना तो कट जाएगा ये। चलो इसको ना यहीं से सॉल्व करना शुरू करो, ठीक, यहीं से सॉल्व करना शुरू करो। Limit x tend to pi by two minus, हाँ भाई, ए माइनस बी का होल क्यूब, तो one minus sine x, one का square one, sine square x और वन इंटू में sine sine x upon three cos square x को one minus sine square x तो लिख ही सकते हैं, सही बात है। Limit x tend to pi by two minus one minus sine x, one plus sine square x plus sine x, ठीक है, थ्री, इसके ऊपर स्क्वायर मान के चल सकते हैं, a square minus b square, a minus b, a plus b, ये इससे कैंसिल, क्या बच गया? हाँ भाई, अब क्या बच गया?
Limit x tend to pi by two minus one plus में साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। एक मिनट यार, कुछ गड़बड़ कर दी हमने, सही तो कर रहे थे, कुछ सही तो कर रहे थे। कॉस जीरो क्या होता है, कॉस जीरो वन होता है, नहीं साइन जीरो, हाँ साइन जीरो होता है जीरो, तो कॉस जीरो क्या हुआ, वन ही तो हुआ।
कौन सी?
सही है यार, बिल्कुल सही कर रहे थे। चलो कोई बात नहीं, इस मेथड से भी कर दो, क्या दिक्कत है, सही कर रहे थे। सॉरी बच्चों, मेरे माइंड से निकल गया, मेरे माइंड से निकल गया, सॉरी। क्या है अब तो वही सेम सीन होगा, वही क्या है भाई, लेट, लेट कर लेंगे x बराबर क्या pi by two minus h और x tend to pi by two minus और फिर h x tend to zero, ठीक तो कर रहे थे। हम्म, तो अब क्या हो जाएगा भाई, h x tend to zero one plus में sine pi by two minus h और इस पूरे का क्या बन जाएगा, whole square plus sine pi by two minus h upon में three one plus sine pi by two minus h. तो ये बनेगा limit h x tend to zero one plus sine, sine तो होगा नहीं, sine ninety minus theta cos square theta, sine ninety minus theta cos theta, sine ninety minus theta cos theta. Limit put कर दो, one minus cos square zero plus cos zero three plus sorry three one plus cos zero, और हमको पता है भाई कॉस जीरो क्या होता है, वन होता है, क्या होता है, वन होता है। तो क्या बनेगा, थ्री अपॉन में थ्री इंटू में टू, थ्री से थ्री कट गया, वन बाय टू। मैं वही सोचू ना, वन बाय टू आना चाहिए था, ठीक है। तो कॉस जीरो क्या होता है, वन होता है, कॉस जीरो क्या होता है, वन, ठीक है। चलिए तो यहाँ तक हो गया, नोट करो इसको, फिर ये वाला करवाता हूँ ग्रेटर देन वाला। यानी अगर ये वन बाय टू आ गया है तो देखो, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, पी और क्यू की टर्म निकालनी है ना, करते हैं इसको भी, पी और क्यू की टर्म निकालनी है। चलो करें शुरू। हाँ जी बच्चों, यहाँ तक तो नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है, यहाँ नोट कर लिया होगा। अब देखो ये वाला ग्रेटर देन वाला, चलो अब ग्रेटर देन वाला देखो नाउ, हाँ जी, when x is greater than pi by two, limit x tend to pi by two plus f of x, limit x tend to pi by two plus, हाँ जी, ग्रेटर देन के लिए q one minus sine x pi by sorry pi minus two x का होल स्क्वायर। वही करेंगे लेट क्या, x बराबर pi by two plus h और x tend to pi by two plus, तो कितना आ जाएगा, h कितना आ जाएगा, zero. Limit h x tend to zero q one minus sine pi by two plus h upon two pi by two plus h, ठीक है, और इस पूरे का whole square. Limit h x tend to zero q one minus sine ninety plus theta, हाँ जी नाइंटी प्लस थीटा याद करो इलेवेंथ क्लास, नाइंटी प्लस थीटा क्या बताया था, कौन सा क्वाड्रेंट, सेकंड, सेकंड में साइन की वैल्यू पॉजिटिव, लेकिन 90 है तो चेंज होगा, किसमें चेंज होगा, कॉस एच में। माइनस का माइनस ही क्यों रहने दिया, क्योंकि साइन की value positive. Upon pi minus, अंदर मल्टीप्लाई होगा टू से टू कटेगा पाई बचेगा, अंदर मल्टीप्लाई होगा माइनस का टू एच और यहां पे होल स्क्वायर, पाई से पाई कैंसिल, तो ये आ गया limit h x tend to zero q one minus cos h upon, हाँ जी माइनस टू एच का स्क्वायर, माइनस टू एच का whole square, minus two h का whole square, limit h x tend to zero q, हाँ जी ये क्या हो जाएगा वन माइनस कॉस एच और इसका स्क्वायर फोर एच का स्क्वायर, क्या बन गया फोर एच का स्क्वायर। अच्छा अब बात आती है कि अगर बच्चों मैं वो कॉस वाली टर्म को लेके जीरो कर देता हूं तो ये तो पूरा ही जीरो हो जाएगा, तो मुझे जीरो थोड़ी बनाना है, मुझे तो कंडीशन चाहिए ना। तो मैं काम करता हूं, मैं इसको किसी भी हाल में साइन में बदलने की कोशिश करता हूं। किसमें बदलने की कोशिश करता हूं बच्चों, साइन में। तो याद करो कॉस टू थीटा बराबर कॉस टू थीटा बराबर two sine square theta minus one होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है, ठीक है। सॉरी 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 गलत लिख दिया। कॉस टू थीटा बराबर one minus two sine square theta होता है कि नहीं होता है? ठीक है। अब इसको उठा के इधर लाओगे तो टू साइन स्क्वायर थीटा और कॉस को उठा के उधर ले जाओगे तो वन माइनस में कॉस टू थीटा। अब देखो ये वाला कंटेंट बिल्कुल इस वाले की तरह देखने में लग रहा है, जल्दी बताओ हाँ कि ना, लग रहा है ना? बस फर्क क्या है, फर्क क्या है कि यहां पे टू थीटा है और यहां पे एच है। इसका मतलब ये हुआ कि यहां पे टू थीटा की जगह क्या होगा, थीटा। तो अगर बच्चों यहां पे टू थीटा होने पर एक थीटा है, हाफ एंगल फॉर्मूला करते हैं ना हम, टू थीटा होने पे एक थीटा है तो वन थीटा होने पे क्या होगा, थीटा बाय टू। क्या होगा, थीटा बाय टू। तो क्या बच्चों मैं Q, क्या मैं इसको two sine square h by two लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ, इस फॉर्मूले के से, इस फॉर्मूले से सॉल्व करके। अब आता है फोर, ठीक है, एच स्क्वायर, इस टू से ये कट जाएगा, टू बचा, ठीक है। अब क्यू को भी बाहर करो, टू को भी बाहर करो, limit h x tend to zero sine square h by two upon h square. याद करो वो दिन कि भाई हमने क्या सीखा था कि limit x tend to zero sine x upon में एक्स बराबर वन के होता है, यही सीखा था, सीखा था ना। लेकिन बच्चों यहाँ पे साइन एक्स के साथ है क्या, एच बाय टू, तो मुझे नीचे भी क्या चाहिए, एच बाय टू। लेकिन यहाँ पर एच नहीं है, एच का स्क्वायर है। तो इस बात को ध्यान रखते हुए इसको फोर से मल्टीप्लाई और फोर से डिवाइड, मल्टीप्लाई इसको करना है ना कि इसको, क्योंकि हमें चेंज इसमें लाना है। तो ऊपर वाले फोर की तो जरूरत है नहीं हमें, बाहर फेंको तो क्या हो जाएगा, four into two, limit h x tend to zero sine square h upon ये क्या बन जाएगा, एच स्क्वायर अपॉन फोर, ठीक है। अच्छा, Q eight limit h x tend to zero sine, हाँ जी, h sine h by two h h by two का होल स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, जल्दी बता दो, लिख सकता हूं। क्यू अपॉन में एट इंटू ये पूरा क्या बनेगा, वन का स्क्वायर, तो क्यू अपॉन में एट इंटू वन बराबर क्यू अपॉन एट। तो ठीक है बच्चों, ये कंडीशन समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो देखो ये आ गई आपकी किसकी कंडीशन, आर एच एल की, और एल एच एल की कंडीशन क्या थी आपकी, तो देखो नाउ अब when x is equal to pi by two, तो बच्चों equal to pi by two में आपका जो फंक्शन है वो किसके बराबर है, p के, सही बात है। Now this function is continuous, now this function is function is continuous. अब जब ये कॉन्टिन्यूअस है बच्चों, तो क्या मैं limit x tend to pi by two minus f of x बराबर limit x tend to pi by two plus f of x बराबर limit x tend to pi by two f of x, ये किसके बराबर आया था, वन बाय टू, ये किसके बराबर आया, प्लस वाला, प्लस वाला आया बराबर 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 किसके, पी के, ठीक है, सॉरी सॉरी किसके, क्यू अपॉन एट के, और ये किसके बराबर आया, पी के। अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, क्यू की और पी की, किसकी, क्यू की और पी की। तो एक बार इन दोनों को सॉल्व करो और एक बार इन दोनों को सॉल्व करो। तो देखो जब इनको सॉल्व करोगे तो one by two is equal to Q upon eight, और एक बार इसको सॉल्व करो तो इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, पी की वैल्यू कितनी आई, वन बाय एट, एट यहां मल्टीप्लाई कर डिवाइड कर रहा है, यहां आके क्या करेगा, मल्टीप्लाई, तो Q की वैल्यू कितनी आ गई? फोर। तो Q की वैल्यू आई आपकी फोर और P की वैल्यू आई आपकी वन बाय टू। ऐसे सॉल्व करना है बच्चों, ठीक है, करो। तो इसी के साथ बच्चों आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूं, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने सारे आपको करा दिए हैं। हाँ, कुछ एक दो क्वेश्चन बचे हैं, ऐसा नहीं कह रहा हूं कि सारे ही करा दिए मैंने, कुछ क्वेश्चन बचे हैं तो वो मैं आपको एक एक करके धीरे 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 सारी क्लासेस में खत्म करा दूंगा, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास बच्चों यहीं ओवर करते हैं और इसको अच्छे से कर लेना, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं ये, ठीक है, बहुत अच्छे से कवर कर लेना और एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है इसलिए करवाए। चलिए बाय।